अच्छा तो हमने यहाँ पर y union x निकालना है y की value जो elements है वो है 2459 और union का sign बीच में लगा देंगे और x के जो elements है 1479 है आपके पास तो इस तरह आप y union x निकाल देंगे लेकिन लिखेंगे आप align करके सारी values को कि यह union का एक rule होता है कि आप जो भी values लेते हो तो चाहिए आपके पास बड़ी पहले आ रही है लेकिन आप छोटी ही पहले लिखोगे चीक है